आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, यहाँ प्रश्न है कि बगल के चित्र में चतुर्भुज ABCD की भुजाएँ AB और CD के मध्य बिंदुओं M तथा N को मिलाने वाली रेखाखंड दोनों पर लंब है, तो साबित करें कि चतुर्भुज की दूसरी भुजाएँ बराबर होगी। ठीक, तो चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं। तो हमें यहाँ पे क्या बोला है, हमें बोला है कि जो भुजा ABCD की भुजा AB और CD के मध्य बिंदु M और N है। ठीक, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे लिखेंगे AM बराबर MB होगा, क्योंकि हमारा M मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु है AB का, और यहाँ से हो जाएगा DN बराबर NC। ठीक, क्योंकि N हमारा मध्य बिंदु है DC। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे क्या करते हैं कि हम इस D को M से मिला देते हैं और ये M को यहाँ से हम C से मिला देते हैं। ठीक, अब देखिए इसको हम हल करेंगे तो ये लिखेंगे त्रिभुज MDN और त्रिभुज MCN में। ठीक, MDN में और MCN में। ठीक, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे कि MN जो है हमारा, वो हमारा क्या है, दोनों में उभयनिष्ठ है। ठीक, तो यहाँ पे लिखेंगे ये हमारा उभयनिष्ठ है। ठीक, और यहाँ पे आगे देखिए कोण MND हमारा बराबर होगा कोण MNC का, क्योंकि दोनों हमारा 90 डिग्री है। देखिए MND ये भी हमारा 90 डिग्री हो जाएगा। ठीक, और ये M N, MNC। ठीक, अब आगे चलिए यहाँ पे देखते हैं कि DN जो है हमारा, वो हमारा NC के बराबर है, क्योंकि हमारा क्या है, ये N हमारा मध्य बिंदु है। ठीक, तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि N हमारा मध्य बिंदु है DC का। ठीक, तो यहाँ से क्या कह सकते हैं कि त्रिभुज MDN जो है हमारा सर्वांगसम होगा त्रिभुज MCN का। ठीक, ये हमारा सर्वांगसम होगा, ये होगा हमारा SAS सर्वांगसमता से। अगर ये दो त्रिभुज सर्वांगसम है तो यहाँ से क्या लिख सकते हैं कि MD बराबर होगा MC का, और यहाँ पे लिखेंगे कि कोण DMN जो होगा वो बराबर होगा कोण CMN का। ठीक, ये दो चीज यहाँ से हम लिख सकते हैं। ठीक, चलिए इसको हम यहाँ से मान लेते हैं समीकरण एक हम। ठीक, अब आगे इसको हल करेंगे हम, तो यहाँ पे देखिए हमारा A कोण AMN बराबर होगा कोण BMN का, क्योंकि दोनों हमारा 90 डिग्री है। देखिए यहाँ पे हमारा AMN और B, सॉरी BMN दोनों 90 डिग्री है। ठीक, अब क्या करते हैं कि दोनों यहाँ पे क्या करते हैं कि हम दोनों तरफ कोण CMN को घटाते हैं। ठीक, घटाते हैं। तो यहाँ से लिखेंगे कोण ए एम एन माइनस कोण सी एम एन बराबर कोण बी एम एन माइनस कोण सी एम एन, ये करेंगे, ठीक। अब देखिए हमारा सी एम एन किसके बराबर डी एम एन के, तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं कि कोण ए एम एन माइनस कोण डी एम एन बराबर कोण बी एम एन माइनस कोण सी एम एन, ये लिखेंगे। अब देखिए ये हमारा ए एम एन में अगर हम डी एम एन घटा दे तो हम कोण ए एम डी, सॉरी यहाँ पे अच्छे से लिख दीजिए, ए एम डी बराबर हो जाएगा कोण बी एम सी का, ठीक। इसको हम मान लेते हैं यहाँ से समीकरण दो, ठीक। अब हम चलते हैं त्रिभुज ए एम डी में और त्रिभुज बी एम सी में, ठीक। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, डी एम बराबर एम सी लिखेंगे, ठीक, क्योंकि ये हम लिख सकते हैं समीकरण एक से, ठीक। और यहाँ पे लिखेंगे कोण ए एम डी बराबर कोण बी एम सी, ये हम लिखेंगे समीकरण दो से, ठीक। अब देखिए यहाँ पे लिखेंगे ए एम जो होगा हमारा वो बी एम के बराबर होगा, क्योंकि एम जो है हमारा मध्य बिंदु है ए बी का, ठीक, हमारा ये मध्य बिंदु है ए बी का, ठीक। तो यहाँ से क्या हो जाएगा कि त्रिभुज ए एम डी हमारा, त्रिभुज ए एम डी हमारा सर्वांगसम होगा त्रिभुज बी एम सी का, ठीक। ये हो जाएगा एस ए एस सर्वांगसमता से, ठीक। तो यह अगर हमारा त्रिभुज सर्वांगसम है तो लिख सकते हैं कि ए डी बराबर हमारा बी सी हो जाएगा, ठीक। और यही हमें सिद्ध करना था, हमें सिद्ध क्या करना था यहाँ से कि साबित करके चतुर्भुज की दूसरी भुजाएं जो है वो बराबर है, मतलब कि ए डी बराबर है बी सी का। तो आशा करती हूँ दोस्तों ये प्रश्न आपको समझ में आया हो। धन्यवाद।
Class 6-12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।